दोस्तों बोले भंडारी आज दिनांक 15 जन्वरी दोजार सोबीस है इस समय सुबह के कोई तीन बजुकर तेतारी समय है आज की देवानी, जन्वानी, मंगलवानी मैं उस्पर्मस्त्ता को नमन करता हूँ इस सुबह के बलाकर इस सुबह मेरे सामने खड़ा है दोस्तों आज ये एक तरह से दूसरा वीडियो है आज का अभी हमने दो बोजे एक वीडियो दिया है कल वाला ही था जिसको अप्लोड किया थोड़ा सा उसमें चेज़ तो खेर नहीं किया पर दोबार अप्लोड किया है उसको तो अभी हम इस वीडियो का दो नमबर दे रहे हैं वह दोड़ाई बज़े हमने अप्लोड किया ही था मैं लाइट आफ और के सो गया भगवान फिर कहने लगा कि मंगल ये एक छोटा सा वीडियो और दे थे भगवान की नोकरी करते हैं उसके दुनिया में रहते हैं अब इनकार कैसे कर सकते हैं पर बाद में सो लेंगे उसने उसने बोला उसके फरिस्तों ने बोला देखो दोस्तों ये कुछ दूसरे दुनिया से आती हुई आवाजे जैसी हैं एंटिटी जैसी हैं, चाया जैसी हैं, जिने हमें डिकोड करना पड़ता है, इनको हम कई बार ये डिकोडिंग सही होता है, कई बार पड़ा, गलत भी होता है, क्योंकि उस इस्वर की भासा कोई इतनी आसान नहीं है, ये देपी वो सिंपल है, लेकिन हमारी ग्रेडिंग पर निर्फर करती है, कि हम कितने प्योर हैं, हमारे इस्वर क्या है, हम उसको कैसे समझ सकते हैं, क्या समझते हैं, चलो, आज का छोटा से वीडियो सुनिए, उसने कहा मंगल सुन मंगल सुन, मैं अपने सामने बोर्ड पर लिखे वे इसको पढ़ता जाता हूँ, देखने ना आ मंगल सुन मंगल सुन, अब इन पर कोई आफ़त ऐसे ही गरेगी, अब इन लोगों पर आफ़त कोई ऐसे गरेगी, किन लोगों पर, भारत में जो उचल कूद मचाते हूए लोगों पर, जो पबलिक का कोई काम करते हैं और अपने स्वारत में डूबे पड़े हैं, मंगल अब इन लोगों पर कोई आफ़त ऐसी गिरेगी, जैसे जंगल में किसी फलडार पेड़ के नीचे गिरे हुए, फलों को हिरनों का जुंड चरता रहता है, और उन पर गात लगाया हुआ कोई चीता या लिपोर्ड छल्लांग लगा देता है उनको पता भी नहीं होता वे अपना फल खाने में मगन होते हैं लेकिन उपर बैठा हुआ कोई गात लगाता हुआ चीटा या लेपोड उन पर छलंग लगा देता है कभी-कभी यह हम दरस से एनिमल प्लेनिट चैनल डिस्कवरी चैनल इत्तादी पर देखते हैं दूसरी वाइड इंफोर्मेसंस में देखते रहते हैं और उन हिलनों के जुनने में भगदर मज जाती है क्या होता है कभी उन में से एकाज जीव हाता जाता है उनका स्षिकार बन जाता है कभी दाव खाली भी चला जाता है कभी एक से ज़्यादा जीव भी स्षिकार बन जाते हैं अब कोई न कोई आफ़त इन भारत के इन प्लेयर्स पर इनको जो भी आप अपने विचार से खहलो कोई इनको मसिय कहता है कोई लुटेरा कहता है कोई करम करने वाला कहता है कोई कुछ कहता है इन पर आफ़त अब ऐसे ही पड़ेगी मंगल सुन मंगल सुन अब इन पर कोई आफ़त ऐसे गरेगी जैसे जंगल में किसी फलडार पेड़ी के नीचे गरे हुए फलों को हिरनों का जुन्ड चरता रहता है और उन पर घात लगाया हुआ कोई चीता या लिपोर्ट छलांग लगा देता है किन पर देखिए कुछ मैंने नाम या कॉड़ वर्ड में लिखें कुछ सीदे सीदे लिख दियें बाई जिनको मेरी इससे दिक्कत हो मैं सोरी हूँ लेकिन हमने अपने विचार से उनके लिए अच्छा अच्छा लिखा है क्यों कि ये उनके लिए एक चेटा है एक advanced information है कि भाई ऐसा हो सकता है be careful कौन कौन इसमें आप इसमें देखिए MSBY एंड इसका पूरा जुन्ड पॉलिटिकल टाइकुन में है पॉलिटिकल एलिट से है या पॉलिटिकल टाइकुन से है MSBY और उनका पूरा जुन्ड रिलिजिस जुन्ड में देखिए रिलिजिस टाइकुन में देखिए संकराचारिये बड़े-बड़े पुजारी बड़े-बड़े पिठा दीस्वर ये रिलिजिस है प्राणे नाम हम सुनते रहते हैं अब नए नए नाम और भौत पोगें जैसे माल्या जैसे नीरोग जैसे सब भगोड़े हराम का माल लेकर भागे हुए भगाए हुए और विदेश्वम मोज करते हुए जूडिशियल टाइकून, डीवाई चंद्रशूर, गोगोई, रमन्ना, बेवड़ा, मिस्रा, एंड ब्राह्मन कंपनी जूडिशियल अदर्स, अदर्स जैसे कोई जग्गू बताया है, जैसे एक लाख हाट सरी कोई है, कोई कुल स्रिष्ट है, कोई अभिताब है, बहुत से एक्टर्स हैं, क्रिकेटर्स हैं, और बहुत से अन्ने लुटे रहे जो सेक्टर्स हजारों करोड जिन्नों ने यहीं सी पब्लिक से कमाया, लुटा, लेकिन जिनके दिल में दैय नाम की कोई चीज नहीं, कोई यह नहीं कि यहां के बच्चों के लिए कुछ तो कभी करो, यह सभी इन सभी पर अब कोई आफ़त ऐसे गिरेगी, जैसे की अब इन पर कोई आफ़त ऐसे गिरेगी, जैसे जंगल में किसी फल दार पेड़ के नीचे गिरे हुए फलों को हिरनों का कोई जुन्ट चरता रहता है, और उन पर घात लगा हुए कोई चीटा या इसी घटना कि जो मुझे जितने सुचना दिये है, वह मैं आपको बताता हूँ, इस देश में अन्याई इतना हुआ है, कि भगवान ऐसा लगता है कि भगवान ने सारा काम अपने हाथों में ले लिया है, और अब भगदर मचेगी, क्यों, यहां कोई भी सुधार होने से प खोड़कर, बंगलों को छोड़कर, अपने करणों की गाड़ियों को छोड़कर, यहां तक की अपने घरवालों को भी छोड़कर, भागेंगे, कोई नेपाल के तरफ, कोई हवाई अड़े के तरफ, कोई बस अड़े के तरफ, कोई सी सोर के तरफ, कोई भी साध्यन मिल जा है क्योंकि यह अन्यायत्तчारी इनोंने सा किया है मिल-मिल कर देश को लूटा है इनको पता नहीं कि उस परमार्टमों का भेजा हुआ कोई बन्दा इस दुन्या में है जो मुझे मंगल को भी सुछना देते रहता है और वो एक परमार्टमा तो इस दुनिया में खड़ाई रहता है अर समय उसके बंदे की बार तो अलग है ऐसे थोड़ी दुनिया चलती है जिन में कोई दया नहीं धर्म नहीं शर्म नहीं अक्ल नहीं जहां ब्रिष्टता ही ग्रिष्टता ही बेशर्मी ही लूटी कितने सिंप्टम मिल रहे हैं हमें यहां कि परले बस आई इसको देखो उसको देखो उसको देखो किसी भी सिंप्टम को पकड़ लो वो यहीं बताता है कि परले बस आई लेकिन दोस्तों फिर भी अच्छे लोगों को कुछ नहीं बिगड़ेगा और उनका जो अपना पस्चा ताप कर लेंगे प्राट्पना कर लेंगे अपने आपको सुधार लेंगे या जो औरिजिनल तो है नहीं भटक गए है इस तोर के घर ने देर है ने अंदेर है इसलिए यही आज का दूसरा वीडियो है उसने बोला परमात्मा ने बोला इस्ट मेरे इस्ट देव ने बोला ग्रेट सायर ने बोला देवात्मा ने बोला एले ने बोला मंगल ने बोला पता नहीं किस-किस ने हो रा जो मुझे आवज सुनती है जो छाया से दिखाई देती है जिन एंटिटी से हमारा परिचे होता है कि मंगल सुन मंगल सुन अब इन लोगों पर कोई आफ़त ऐसे गिरेगी फिर इनके कान खड़े होंगे आगे आगे बहुत सा होता जाएगा जो बताता जाएगा हम आपको बताते रहेंगे भई हम तो अपना काम कर रहें आपका दोस्ती है मंगल अलवर राजिस्तान से आपके सेवा में उस भगवान के सेवा में जन जन की सिवा में क्योंकि सब की सिवा ही हमारे जिवन को चलाती है बहुत बहुत धन्यवाद आज इतना ही जै इंद जै वारत